गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं representation of a binary tree की ऑफ अ Binary Tree कि यार एक Binary Tree को अगर मैं रिप्रेजेंट करना चाहता हूं तो क्या तरीके हैं मेरे पास इन हैंड, इस बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो राइट टू द पॉइंट में आऊंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि दो मेथड्स होते हैं प्राइमरीली हमारे पास एक Binary Tree को रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। तो जो पहला मेथड हमारा होता है वो होता है हमारा एरे रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देता हूँ एरे रिप्रेजेंटेशन। और ये जो एरे रिप्रेजेंटेशन होता है ना, इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता है और उसका रीज़न है। देखो रीज़न उसका ये है कि जो एरे होता है हमारा, उसको हम जब बनाते हैं तो हमें उसका साइज़ ऑलरेडी डिक्लेयर करना पड़ता है। हमको बताना पड़ता है कि यार हम 100 वैल्यूज़ इसमें स्टोर करने वाले हैं या 200 स्टोर करने वाले हैं या 500 स्टोर करने वाले हैं। तो ये बात हम लोगों को पहले से इन एडवांस बतानी पड़ती है एरे को। और अगर हम ऐसा करते हैं, जैसे मान लो मैंने 100 का एरे बना लिया, 100 लेंथ का एरे बना लिया और उसके बाद मैंने कहा कि यार मुझे 101वां एलिमेंट स्टोर करना है, तो मैं किसी कीमत पर नहीं कर सकता, चाहे मेरे कंप्यूटर में बत्तीस जी बी रैम हो, चाहे मेरे कंप्यूटर में एक सौ अट्ठाईस जी बी रैम हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक बार आपने कह दिया कि एरे में 100 इंटीजर आएंगे तो 100 ही आएंगे, आप उसको चेंज नहीं कर सकते। हाँ, आप चेंज कर सकते हो कॉपी वगैरह करके, but it's a lot of headache, आप नहीं चाहते ऐसा करना, इसीलिए इसको बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है। बट क्योंकि ये एक तरीका है एक Binary Tree को रिप्रेजेंट करने का, तो इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। एक बहुत ही सिंपल सा Binary Tree यहाँ पर बनाने जा रहा हूँ और इसको मैं बनाऊंगा ब्लू कलर से। तो यहाँ पर एक Binary Tree बनाता हूँ, इसके अंदर एक वैल्यू देता हूँ 7 और यहाँ पर एक और बना देता हूँ गोला, इसको देता हूँ 11, इसको देता हूँ 2 और यहाँ पर इसके दो और चाइल्ड बनाता हूँ, इसके भी दो और बनाऊंगा। और यहाँ पर मान लो मैंने 7 फिर से दे दिया और यहाँ पर 1 दे दिया, यहाँ पर 11 दे दिया और यहाँ पर 9 दे दिया। ये हमारा एक Binary Tree बन चुका है अभी, ठीक है। अब ये Binary Tree बन गया, इसको अगर मुझे एरे से रिप्रेजेंट करना है तो मैं कैसे करूँगा ये आप लोगों को बता देता हूँ। तो अगर मैं इसको एरे से रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ तो आप जैसे भी मन चाहे कर सकते हैं। मैं आप लोगों को एक तरीका बताऊंगा कैसे मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ इसको। मैं कहूँगा यार देखो ये जो है मेरी जीरोथ इंडेक्स पर आ जाएगा, ठीक है। मैं ज़रा कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे। अ, ये चीज़ मैं रेड, रेड से इसको मार्क करूँगा। मैं कहूँगा ये वाली चीज़ जो है वो मेरी इंडेक्स 0 पर आ जाए, ठीक है। और ये वाली चीज़ जो है वो मेरी इंडेक्स 1 पर आ जाए और ये वाली चीज़ जो है वो इंडेक्स 2 पर आ जाए। फिर उसके बाद ये वाली 3 पे, ये वाली एरे की इंडेक्स 4 पर, 5 एंड 6, ठीक है। सो ये काम हम लोग कर सकते हैं। हम कहेंगे कि जो हमारा एरे बनने वाला है, यानी कि जो एरे मैंने बनाया है लेंथ 7 का, यानी कि 0 टू 6 का, उसमें मैं ये Binary Tree को स्टोर कर सकता हूँ, ये सारे इंटीजर की स्टोर कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं एक वन डी एरे बनाऊंगा और ये सारी वैल्यूज को स्टोर कर दूंगा। अब यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ, आप में से लोगों का सवाल होगा, कई लोगों का सवाल ये होगा कि अगर मान लो कि ये Binary Tree कुछ इस तरह से दिखता, यानी कि मान लो कुछ ऐसा दिखता कि यार यहाँ पर भी एक नोड होता और वो लेटेस्ट से 2 होता और एक नोड यहाँ पर भी होता और वो लेटेस्ट से इलेवन होता तो हम उस चीज़ को कैसे डील करते? तो मैं आप लोगों को बताता हूँ, उस चीज़ को हम लोग डील को जिस तरह से करते। जैसे कि हमने यहाँ पर छः लिखा हुआ है, यहाँ पर छः तक हमने लिया हुआ है एरे की इंडेसेस को, मैं कहूँगा ये वाला एरे की सात में स्टोर होगा, यानी कि जो सातवीं इंडेक्स है, अगर मेरा ये एरे है, मैं यहाँ पर बना देता हूँ एरे अपना, मैं यहाँ पर ए आर आर लिख देता हूँ। अगर मेरा ये ए आर आर है फ्रॉम ज़ीरो टू इसकी लेंथ जो है देखनी पड़ेगी ट्री के हिसाब से होगी, बट अगर ये मेरा एरे है, मैं यहाँ पर इसको ऐसे बना देता हूँ यार, इसकी लेंथ नहीं लिखूंगा, मैं यहाँ पर इसको ऐसे बना दूंगा zero one two and so on, ठीक है। तो मैं इसको कुछ ऐसे बनाऊंगा, यहाँ पर लिखूंगा टू, यहाँ पर थ्री एंड सो ऑन, ठीक है। ये जो है आगे को बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, आप जितना चाहते हैं ये उतना आगे को जाता चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस समय बहुत सारे ब्लॉक्स बना दिए, ये ज़ीरो, ये एरे ज़ीरो, ये एरे टू, ये एरे थ्री एंड सो ऑन। यहाँ पर सही से मार्क कर देता हूँ यार टू और थ्री को, हाँ। तो यहाँ पर मैं एरे सिक्स में नौ स्टोर करूंगा, एरे सेवन में दो स्टोर करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप कहोगे एरे एट में क्या स्टोर होगा। ये अगर मैं Binary Tree बनाऊं तो अगर मैं इसको रिप्रेजेंट करना चाहूंगा तो मैं ये कह दूंगा कि यार अगर सेवन का, यानी कि ये वाला जो नोड है मेरा, ये वाला नोड, अगर जो सेवन है उसका सिर्फ लेफ्ट चाइल्ड है, राइट चाइल्ड नहीं है। ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर सेवन का लेफ्ट चाइल्ड है और सेवन का राइट चाइल्ड नहीं है तो मैं यहाँ पर करूंगा क्या, सेवन के राइट चाइल्ड को ज़बरदस्ती नल कर दूंगा, ठीक है। मैं कहूंगा कुछ नहीं का मतलब होता है नल, तो सेवन का राइट चाइल्ड नल है, ठीक है। और ये नल वैल्यू मैं कहाँ स्टोर करूंगा, ये नल वैल्यू मैं बिल्कुल सही कहा आपने, एरे की एट में स्टोर करूंगा, ठीक है। तो मैं इसको ज़रा अच्छे से बना देता हूँ यार, एरे की इंडेक्स एट पर। फिर यहाँ पर ये जो एरे है वो किस तरह से दिखेगा, इसमें कुछ इस तरह से वैल्यूज रहेंगी। सेवन यहाँ पर रहेगी, मैं इस चीज़ को ब्लैक कलर से लिखना पसंद करूंगा। सेवन यहाँ पर रहेगी, इलेवन यहाँ पर रहेगी, टू यहाँ पर रहेगी, फिर उसके बाद थ्री पर सेवन फिर से है। मैं ये देखो यहाँ से ये वाला देख के लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि seven, eleven, two, seven and so on, ठीक है। अब जैसे ही मैं एरे की इंडेक्स एट पर आऊँगा, मैं इसको ज़रा सही से बना लेता हूँ। एरे की इंडेक्स एट पर जैसे ही मैं आऊँगा तो इंडेक्स एट पर क्या होगा, देखो थ्री पर तो ये है, ठीक है, फोर पर यहाँ पर आ गई, ऐसी कहीं ना कहीं इंडेक्स एट भी आएगी इस एरे की। इंडेक्स नंबर एट पर होगा कुछ ये कि इंडेक्स नंबर एट पर मैं नल स्टोर कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर नल स्टोर हो जाएगा, ठीक है। C Language में नल होता है हमारे पास, हम नल को स्टोर कर सकते हैं। फिर नाइन पे भी नल होगा, टेन पे भी नल होगा। क्यों होगा नाइन और टेन पे नल? क्योंकि वन का ना लेफ्ट चाइल्ड है ना राइट चाइल्ड है, ना लेफ्ट चाइल्ड है ना राइट चाइल्ड है। सिमिलरली इस वाले नोड का ना लेफ्ट चाइल्ड है ना राइट चाइल्ड है। तो आप इसको ट्री को कुछ इस तरह से बना लो। मैं ज़रा सी स्पेस बनाने के लिए ये फोर और फाइव मिटा रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। और मैं यहाँ पर इस ट्री को कुछ इस तरह से बना लूँगा। तो मैं कहूँगा कि यार यहाँ पर भी नल होगा, और मैं नल को शॉर्ट में एन लिख रहा हूँ, ठीक है? पूरा नल लिखने की जगह नहीं है इसलिए एन लिख रहा हूँ, वरना पूरा नल भी मैं लिख सकता था। और यहाँ पर इसको भी एन लिखता हूँ। तो ये ट्री अगर मैं कंप्लीट करूँ तो इस तरह से दिखेगा ये मेरा ट्री, ठीक है? तो मैं अब क्या करूँगा, अब आप देखो आपके सामने सब कुछ मैंने रख दिया है। देखो ज़ीरो ये है, वन ये है, टू ये है, थ्री, फिर ये हमारा फोर हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा फाइव हो जाएगा, सिक्स मैंने लिखा हुआ है, सेवन एट ये हमारा नाइन्थ इंडेक्स पर, ये हमारा टेंथ इंडेक्स पर, ये इलेवेंथ इंडेक्स पर, ये ट्वेल्थ पर, ये थर्टींथ पर, ये फोर्टीन्थ पर, ठीक है। और इस तरह से हमें जो एरे है साइज 16 का चाहिए होगा अगर हम इस तरह की रिप्रेजेंटेशन को इस्तेमाल कर रहे हैं तो, ठीक है। साइज 15, साइज जो है 15 का चाहिए होगा, ठीक है, क्योंकि 0 से लेके 14 तक जो है 15 कीज होती हैं एक एरे में, ठीक है। तो size 15 array is needed to store this tree, to store this tree. तो अगर ये कन्वेंशन आप इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको साइज 15 का एरे जो है वो चाहिए होगा। अब इसकी थोड़ी सी बुराई कर देता हूँ, किसकी, रिप्रेजेंटेशन की। इस रिप्रेजेंटेशन की बुराई करूंगा थोड़ी सी। यार देखो, अगर मुझे इस ट्री को बढ़ाना पड़ गया, एक Binary Tree को हम इस्तेमाल क्यों करते हैं? हम Binary Tree को इस्तेमाल करते हैं, हम आगे बाइनरी सर्च ट्रीज पढ़ेंगे, उसमें हम देखेंगे कि हम एफिशिएंटली एक मॉडिफाइबल ट्री बनाना चाह, चाहते हैं कभी-कभी, जिसमें कि हम लोग जो है कीज को स्टोर करते रहना चाहेंगे। कुछ इस तरह से करते रहना चाहेंगे कि उसकी जो सर्च हो वो बहुत फास्ट हो और लॉग इन टाइम में हो, और उसी के साथ साथ हम लोग ये चाहेंगे कि हम कोई भी की को कभी भी रिमूव कर सकें। तो यार इसमें इंसर्शन, डिलीशन, ये सारे ऑपरेशंस बहुत कॉस्टली पड़ जाएंगे। कौन खिसकाता रहेगा इधर उधर, कौन नल करता रहेगा सारे की सारी वैल्यूज़ को, मतलब काफ़ी हेडेक है। अब, अब दूसरी बात ये कि अगर मुझे इस ट्री को एक्सटेंड करना पड़ गया तो यार मेरा एरे तो साइज 15 का है, मैं ये साइज 15 का एरे के दोबारा से बड़ा करके बनाऊंगा क्या? मैं सारी कीज़ को कॉपी करता रहूँ क्या? यही मेरा काम है? नहीं, मैं ये नहीं चाहूँगा। इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन। कुछ लोग इसको लिंक्ड लिस्ट रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं, और मैं बोल बताऊंगा आप लोगों को कि ये लिंक्ड लिस्ट रिप्रेजेंटेशन बोलना इसको गलत क्यों है। Linked representation of binary tree अभी हम पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी और बुराई इसकी कर देता हूँ। जो हमारी एरे रिप्रेजेंटेशन है, यार देखो एक बिगिनर को एरे रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छी लगती है। वो कहता है यार एरे मुझे आता है बहुत ढंग से, पॉइंटर के चक्कर में मैं पढ़ना नहीं चाहता, तो यार ये जो एरे रिप्रेजेंटेशन है ये मैं इस्तेमाल करूँगा। लेकिन अगर आप ध्यान से समझें, आप एक अच्छे कंप्यूटर साइंटिस्ट बने, अगर दिमाग लगाएं सही से, तो आपको पता चलेगा कि यार हाँ मैं जो कह रहा हूँ वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपको ऑपरेशंस बहुत कॉस्टली पड़ जाते हैं, आपको एक दूसरा एरे बनाना पड़ेगा अगर आपको इस ट्री को एक्सटेंड करना है। ज़रा सोचो, अगर मैं आपसे कहूँ कि यार आप यहाँ पर एक की लगा दो और उसमें जो है 3 स्टोर करा दो, और यहाँ पर एक और की लगा दो उसमें जो है 2 स्टोर करा दो, तो आप लोग क्या करोगे? आप कहोगे चलो ठीक है 7 8 9 10 11 12 13 14, आप कहोगे ये आ जाएगा मेरा फिफ्टींथ इंडेक्स पर मेरे एरे की, ये आ जाएगा मेरी सिक्सटीन इंडेक्स पर। लेकिन यार आपके तो एरे का साइज़ ही पंद्रह है तो फिफ्टीन और सिक्सटीन इंडेक्स आप कहाँ से लाओगे? साइज़ पंद्रह एरे में इंडेक्स कहाँ से कहाँ तक जाएगी? ज़ीरो से लेके फोर्टीन तक जाएगी। तो आप फिफ्टीन और सिक्सटीन कहाँ से लाओगे? तो ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा भारी पड़ जाएगा। क्या भारी पड़ जाएगा आपको? आपको भारी पड़ जाएगा ये एरे रिप्रेजेंटेशन यूज़ करना, ठीक है। मैं यहाँ पर कांटा लगा रहा हूँ। कांटा क्यों लगा रहा हूँ? कांटा इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि आप ये नहीं कर सकते, आपके एरे का साइज़ जो है वो पंद्रह है। तो सॉल्यूशन क्या है? तो कैसे रिप्रेजेंट किया जाए एक एरे को, सॉरी Binary Tree को, एक Binary Tree को कैसे रिप्रेजेंट किया जाए? एक और रिप्रेजेंटेशन है हमारे पास Binary Tree का, उसको आप देखेंगे, और वो है linked representation of binary tree. Linked list representation नहीं, linked representation of binary tree. तो यहाँ पर हमने ये वाला तो देख लिया एरे रिप्रेजेंटेशन, अब मैं आप लोगों को लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन बताऊंगा, ठीक है। और मैं बताऊंगा लिंक्ड लिस्ट क्यों नहीं कह रहा हूँ उसको, मैं लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन क्यों कह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर नंबर टू लिखूंगा, मैं कहूंगा एक दूसरा तरीका है और वो है लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन। एक लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन Binary Tree की बहुत अच्छी और एफिशिएंट इंप्लीमेंटेशन है और हम यही वाली इंप्लीमेंटेशन जो है वो यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। एरे रिप्रेजेंटेशन में तो यार हमारे पास बहुत सारे ड्रॉबैक्स थे, यहाँ पर हम डबली लिंक्ड लिस्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक सैम्पल ट्री आप लोगों के लिए यहाँ पर बनाकर खड़ा कर दूंगा, ठीक है। तो एक सैम्पल ट्री अगर मैं बनाऊँ तो यहाँ पर मैं वैल्यू टू ले लूँगा और यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर वन ले लूँगा, यहाँ पर मैं फोर ले लूँगा, उसके बाद मैं कुछ इस तरह से इलेवन ले लूँगा और ट्वेल्व ले लूँगा और यहाँ पर वापस से थ्री ले लूँगा और इसको नल कर दूंगा, इसको नल कर दूंगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है। तो मैं इसको जो है नल को थोड़ा सा ऊपर लिखता हूँ। I hope कि यार आप लोग समझ गए ट्री कैसा मैं बनाना चाहता हूँ। तो लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये जो लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन होती है हमारी, ये लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन Binary Tree को विजुअलाइज करने में बहुत ज़्यादा सहायक होती है। और इस बात का मतलब आपको बताता हूँ अभी, आप अच्छे से समझोगे जब मैं अपना जो लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन है उसको बनाऊंगा। हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं pointers का। अब मैं सबसे पहले ये बता देता हूँ इसको लिंक्ड लिस्ट रिप्रेजेंटेशन क्यों नहीं बोलते हैं। जो लिस्ट होती है वो लीनियर होती है, वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है कि यार आपने यहाँ पर एक डेटा नोड बना दिया, यहाँ पर एक पॉइंटर टू नेक्स्ट बना दिया, फिर से आपने यहाँ पर एक डेटा नोड बना दिया, फिर पॉइंटर टू नेक्स्ट बना दिया, फिर आपने डेटा नोड बना दिया और फिर जो पॉइंटर टू नेक्स्ट है जैसी आपकी लिस्ट खत्म होती है आपने उसको नल से पॉइंट करा दिया। ये होती है लिंक्ड लिस्ट, ठीक है। This is a linked list.
लेकिन यहाँ पर ये जो है हमारा representation of a binary tree, ये लिंक्ड लिस्ट नहीं है, ये pointers की सहायता से और लिंक्ड लिस्ट के बहुत ज़्यादा सिमिलर होती है, लेकिन यार ये लिंक्ड लिस्ट नहीं होती है, ठीक है। इसे लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन बोलेंगे Binary Tree. मैंने देखा है कई जगह बहुत सारे लोग बोलते हैं linked list representation of binary tree, जबकि ये लिंक्ड लिस्ट रिप्रेजेंटेशन नहीं है, ये लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन है। चलो यार नाम में क्या रखा है, काम देख लेते हैं। अभी काम जो है वो इंपॉर्टेंट होता है, नाम इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। तो यहाँ पर जल्दी से मैं करूँगा क्या कि कुछ इस तरह से ऐसे बना लूँगा इसको, डबली लिंक्ड लिस्ट बनाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। देखो यहाँ पर मैंने क्या किया, डेटा नोड रख दूंगा, मैं कहूँगा ये मेरी एक डबली लिंक्ड लिस्ट का नोड है, ठीक है। ये एक pointer है, मैं यहाँ पर सबसे पहले बता देता हूँ ये क्या है। ये एक नोड है, ये एक pointer है, ये एक pointer है। Pointer to what? Pointer to another node like this, like this, ठीक है। एक pointer to another node like this, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पर करूंगा क्या कि ये जो pointer है, ध्यान से आप लोग देखना, बहुत ध्यान से समझना इस चीज को, ये pointer जो है वो पॉइंट करेगा एक दूसरे इसी तरह के pointer पे, ठीक है। और उसको मैं बना देता हूँ यहाँ पर जल्दी से, वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, वन ले लूँगा, और सिमिलरली यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मेरा फोर है तो यहाँ पर जो डेटा नोड है इसका, इसमें फोर स्टोर करा दूंगा। वापस से मेरे पास दो pointers बचे, एक pointer ये, एक pointer ये, चार pointer हो गए, दो इधर दो इधर, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ये जो मेरा pointer है, ठीक है, ये वाला जो pointer है मेरा, मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि इसको पॉइंट कराऊंगा एक और इसके जैसे नोड से, और इसको भी पॉइंट कराऊंगा एक और इसके जैसे नोड से। इसको मैं पॉइंट करा दूंगा नल से। आप लोग देख लो यहाँ पर, यहाँ पर देख लो ये नल है, ठीक है, इसलिए मैंने नल से पॉइंट कराया है इसको, ठीक है। और इसको मैं पॉइंट कराऊंगा एक और ऐसे नोड से जिसमें वैल्यू क्या होगी, जिसमें वैल्यू होगी मेरी थ्री, ठीक है। मैं ज़रा इसको नीचे को ले आता हूँ ऐसे, और मैं क्या करूँगा यहाँ पर एक और नोड बनाऊंगा ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर वैल्यू क्या डाल दूंगा, वैल्यू डाल दूंगा यहाँ पर थ्री, और यहाँ पर दो pointers मेरे होंगे। एक नोड यहाँ पर बहुत जल्दी से बना लेता हूँ, यहाँ पर कुछ इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर भी मैं क्या करूँगा, वैल्यूज़ डाल दूंगा ग्यारह और बारह। यहाँ पर एक और नोड बना के बारह डालना है मुझे, ठीक है। तो यहाँ पर एक और नोड बना के मैं बारह डाल दूंगा वैल्यू, ठीक है, कुछ इस तरह से। और ये दो pointer मेरे पास बचे, ये दो pointer है मेरे पास। ये जो सारे के सारे pointers हैं ये पॉइंट करेंगे हम नल को, शॉर्ट में एन लिखेंगे टाइम बचाने के लिए, ठीक है। आप अपने घर में बैठ के अपने कॉपी में नल लिखते रहना, मैं यहाँ पर थोड़ा सा टाइम बचाऊंगा और एन एन लिखूंगा। और हमने कर दिया है रिप्रेजेंट इस Binary Tree को। तो ये जो है ये जो है, ये है representation of this binary tree using linked representation, using linked representation, ठीक है। अब अगर मैं एक नोड पे जूम करूं, ठीक है, एक नोड पे, एक नोड बनाता हूं सबसे पहले, ठीक है, एक नोड पे जूम करूं मैं अगर, इसको मैं थोड़ा अच्छा बनाना चाहूंगा, सीधी सीधी लाइनें खींचना चाहूंगा, ठीक है, कुछ इस तरह से, और यार थोड़ा सा मैं इसको अच्छा बनाना चाहूंगा ताकि यार ये अच्छा दिखे, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर नोड बनाया और मैं क्या करूंगा कि इसको ऐसे कर देता हूँ। ये है मेरा एक इंट डेटा, ठीक है, ये पूरा एक स्ट्रक्चर है, ये पूरा एक स्ट्रक्चर है, ये मेरा इंट डेटा है, ये मेरा क्या है, पॉइंटर टू अनदर स्ट्रक्चर, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ स्ट्रक्ट नोड, ठीक है, नोड, ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नोड स्टार, यहाँ पर भी लिख देता हूँ नोड स्टार, यानी कि अपने जैसे एक स्ट्रक्चर पर ही पॉइंट कर रहा है, ठीक है। और अभी मैं जाऊंगा वीएस कोड में, आपको दिखाऊंगा सही से, तो ऐसे कोई घबराने वाली बात नहीं है यहाँ पर, ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैं ये चीज़ आप लोगों को बताऊंगा नहीं। तो अभी जो इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए वो है समझना इस चीज़ को कि किस तरह से ये चीज़ काम कर रही है, किस तरह से ये जो है वो इस वाले ट्री की रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, ये आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। और मैं यहाँ पर ज़रा इस तरह से बना देता हूँ रिप्रेजेंटेशन ऑफ, ऑफ दिस ट्री, तो ये चीज़ आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि किस तरह से ये ट्री जो है ये और ये दोनों सेम है, ये हमारा मेमोरी में है, ये रिप्रेजेंटेशन है, और ये हमारा लॉजिकली है, ठीक है, ये लॉजिकली हमने बनाया है और ये हमारा जो है इन मेमोरी, कैसे ये जो है मेमोरी में रहेगा, किस तरह से हमारा ये ट्री जो है कंप्यूटर साइंस में रिप्रेजेंट किया जाएगा। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताई है, ठीक है। एक काम करता हूँ, यहाँ पर जाने से पहले आप लोगों को ये पूरा स्ट्रक्चर ना मैं बना के दिखा देता हूँ, ये पूरा स्ट्रक्चर मैं आप लोगों को बना के दिखा दूंगा तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। तो मैं इस स्ट्रक्चर को ना यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि यार आप लोग जो है क्लियर हो जाए कि ये जो नोड है वो कैसा दिखने वाला है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पर ना एक बड़ा एरो लगा देता हूँ, ठीक है। उससे पता है क्या होगा, बड़ा एरो लगाने से, बड़ा एरो लगाने से ये होगा कि आप लोगों को एक क्लैरिटी आ जाएगी कि यार हाँ ये किस तरह से रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। तो मैं एक ऐसे एरो लगा देता हूँ कि भाई ये पूरा स्ट्रक्ट नोड है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ स्ट्रक्चर, ठीक है। अब मैं इसको ज़रा सा ऊपर करके यहाँ पर स्ट्रक्चर लिखता हूँ, ठीक है। वो स्ट्रक्चर कौन सा है जो हम बनाने वाले हैं, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा स्ट्रक्ट नोड, ठीक है। ये वाला जो स्ट्रक्चर है वो कैसा दिख रहा है मैं इसको लिख रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर ब्रैकेट लगाया, अब मैं लिखूंगा int डेटा, ये हमारा डेटा स्टोर करेगा। उसके बाद मुझे एक पॉइंटर चाहिए, मैं लिखूंगा यहाँ पर struct node star, node star left, और मैं यहाँ पर लिखूंगा स्ट्रक्ट नोड स्टार राइट, और सेमीकोलन लगाना ज़रूरी होता है C Language में स्ट्रक्चर में। तो इस तरह से जो है हमारा ये स्ट्रक्चर दिखाई देगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर बता दूं आप लोगों को, ये है structure of a node in C language, in C language, ठीक है। इन केस आप कुछ और यूज़ कर रहे हैं जावा वगैरह, तो वहाँ पर ये लागू नहीं होता है। ये structure of a node in C language है, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों ने डेटा स्ट्रक्चर की playlist को एक्सेस नहीं किया अभी तक, तो आप डेटा स्ट्रक्चर की playlist को ज़रूर एक्सेस करें। मैंने सारे वीडियोस वहाँ पर लाइन से लगा रखे हैं एकदम। और आप लोगों को क्या समझ में आई ये सारी चीज़ें मुझे ज़रूर बताएं नीचे कमेंट में। I hope कि ये डेटा स्ट्रक्चर का कोर्स आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.